शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें समझ नहीं आ रहा है एक रात में सबूत कहां से लेके हैं ये खून किया किसने है तीदू क्या डूण रही है आप क्या हुआ है कुछ पता चला है कि आपको ये शद्धा बताओ तो बात क्या है केती, चलिए सब्सक्राइब लेक्या है केती, चलिए सब्सक्राइब लेक्या है किसका है? लेक्या, केती ये किसका आप बताएंगे? अब ये वेडियो देखियों खुद ही देखलो रिहान से ये उसी खुनी का है जिसने अपने एक चुक से ये सबूत यहीं जोड़ दिया इसका मतलब राज का खुन इसने मा किरती राज का कातिल यही है ये ब्रिसलिट उस खुनी का है ये हमें पता है लेकिन हम ये बात अदालत में सावित कैसे करेंगे ये मैं सावित करोंगी वरूंजी इसका सबूत मैं लेकर आऊंगी कोई भी घर के बाहर नहीं जाएगा इस्पेक्टर किरन आप यहां क्या कर रही है कुछ लोगों को अभेतर पार्थी को बेगुना सावित करने के इतनी जल्दी है इसलिए हमने सोचा हम खुद ही आकर यहां पर निग्रानी रख लेते हैं और अदालत का जो पैसला है उसमें कोई गरबड़ी नहीं हो सकती आखर पुलीस की ड्यूटी का सवाल है इस्पेक्टर आप यहां सर आपको और आपके पूरे परिवार को यह सारी जगे खाली करने पड़ेगी फून यहीं पर हुआ है और जब तक अदालत का फैसला नहीं आ जाता यह पूरी जगे यह पूरा घर पुलिस की निगरानी में रहेगा और हाँ ध्यान रहे कोई भी इंसान घर के बाहर हमारी इजासत के बिगेर कदम भी नहीं रख सकता किरन जी आप चाहे मुझे रोपने की कितनी भी कोशिश कर लीजे पर मैं अपना पत्नी धन जरूर निभाऊंगी और अभे को निर्दोश साबित करके रहूंगी यह क्या नया नाटा के इंगा हुआ जी अदालत के फैसने आ जाने तक हम सब को यही रहना होगा और नीचे वाले घर में पुलिस होगी क्योंकि वहाँ पर राजगा किर्थी कुछ पी करके मेरे यहां से निकलने का रास्ता बना तक इस इंस्पेक्टर की नज़र कब से मेरी उपरी है अब वैसे भी आज सब की रात कहली ही होने वाली है तो हम सोच रहे थे क्यों ना चाय बना लेते हैं नीम भी तो किसी को आएगी नहीं चाय पीते हैं हम बना कराद यहां यहां पर क्यों आई हैं यहां यहां पर क्यों आई हैं यह आपे में जेल में टाल देंगे नहीं बेटा कोई जेल नहीं जाएगा और ऐसे डरों नहीं मैं हूना आप सब के साथ और हम डरते नहीं हम क्या करते हैं हम हम सौने के साथ कमरे में ही रहना आजिल चला श-जर के साथ बाहत माँ यहां दिल ओश gefादी नहीं टिलेवी नहीं पर क्यों बाहते हैं म진 choreography यह क्या कर दिया, दिखाई नहीं देता, माफ कर दीजेगा, वो ना, पता नहीं, कैसे गिर गया, हम तो फस चाहे दे रहे थे अरे, कीर्थी, यह क्या कर दिया तुमने, हाँ, एक काम तुम से ठीक से नहीं होता अरे, आपके तो कपड़े खराब हो गए, अरे, अब क्या करेंगे आप, जाहिए साफ कर लीजे, अरे, आप लगों को एक बार समझ में नहीं आ रहा है क्या, हम कहीं नहीं जाएंगे मेरी नजरों से बचने का रास्ता आखिर निकाल ही लिया तुमने श्रथा, ठीक है, जाहो, कर लो अपनी आखरी कोशिश फिर भी अभैत रपाठी की अब उम्रकैद नहीं, भासी पक्की है श्रथा, कोई बुरा सतना देखा आपने अब है श्रथा, तुम श्रथा, तुम इतनी रात को यहाँ पर कि घर पे सब ठीक है न, ममी, बापा, मच्चे है सब ठीक है भर अज तक इस जिंदिगे में कभी डर नहीं लगा पर अज बहुत गबराट हो रही है अगर कोट ने फैसला मेरे खिलाफ दे दिया तुम तो सब क्या होगा, ममी, बापा कैसे रहेंगे मेरे बिना बच्चे, ममने, बापा कैसे रहेंगे और तुम मैं आपके साथ हूँ अबे कलादालत के फैसले के बाद आप हमारे साथ घर चलेंगे ये विश्वास है मेरे तुम मुझे पर इतना विश्वास कैसे कर सकती है मैंने कभी तुमारी बात में सुनी थी तुम्हें कितना तंकी है क्योंकि मैं जानती हूँ आप मुझे से बहुत प्यार करते हैं और सुख में दुख में आप हमेशा मेरे साथ रहेंगे और सुख में दुख में मैं हमेशा आपके साथ रहूँगी कली काखरी दढ़ाई है अब है आपको उसके लिए तैयार रहना है अब याप आराम कर लिजिए कल सब ठीक होगा कुछ भी ठीक नहीं होगा तुछाए जितने भी सपने देख ले ये तु क्या बढ़ाए जा रहा था वैसे भी इंस्पेक्टर किरन तेरे घर पे नजर रख रही है तुझे तु सजा मिल के रही चन उठ जा नीन से जाग जा एक बार अभे को सजा मिल जाए तो मैं भी वापस लॉट जाए अरे कि लाइट को क्या होगा शंबू कोई है तुछा देखें लाइट को क्या हुआ कौन है वहाँ कौन है कौन है यहां इसे तो भी रुको रागनी क्यों अब क्या मांगने आई हो तो अबर के लिए माफी या तुम यह चाहती हो कि मैं केस वापिस ले लूँ है मैं ऐसा कभी नी करूँगी तुम्हारा यह नाटक ना श्रदा बहुत हो जुका बहुत नाटक करती हो तुम्हां यह सब को जानबूच कर किया ना ताकि इन चीजों की आड में श्रद्धा चुपचा बाहर निकल जाए और आप लोग सब लोग कान खोल कर सुन लो जाहे कुछ भी हो जाए सजा तो अभै को हो कर ही रहेगी तनुझा जी चाछी अमें चाछी जी को प्वारू फस्पिटिल लेके जाना होगा। अग्वरोनी, अब है पहले ही जेल में और अब भावी की ऐसी तम्मित कराब होगे। श्रदा भी नहीं, बता नहीं किस मन्यूस की नसर लगए हमारे बनुवार को, हमारे बनुवार की रक्षा की जेल. रागिनी, मैं तुमसे सिर्फ शुक्रिया कहने आई हूँ, मैं जानती हूँ कि इस वक्त अब है तुम्हारी बज़े से जेल में, लेकिन रागिनी, मैं ये भी जानती हूँ कि, कि मेरी बहन की इस्जत भी तुम्हारी ही बचे से बची हूई है, घर हो या फिर कोड तुमने एक बार भी मेरी बहन का नाम नहीं उच्छा ला, मैं उसके लिए तुमसे शुक्रिया कहने आई हूँ, किर्थी का नाम लेती तो, राज की भी दुन्या में बदनामी हो जाती हूँ, उसने चाहे जो कुछ भी किया हूँ, मैं उससे बहुत प्यार करती थी, करती हूँ, और अब उसके जाने के बाद, मैं उसके साथ ऐसे कैसे कर सकती हूँ, अच्छा, कमाल है, क्योंकि मैं तो कुछ और ही सोच रही थी, क्या मतलब, कहीं, शाज और किर्थी की सच्चाई बहर आने से, तुम पर कितना मना असर पड़ता हूँ, और तुम्हारे सच पर, किस सच की पात करी हो तू? वही सच, जो सिफ हम नहीं, बल्कि तुम्हारे परिवार जैसे ओफिस की भी सभी लोग जानते हैं, कि कैसे तुमने राज को कंपनी का CEO से, एक मामुली करमचारी बना दिया? कैसे तुमने उसे जेल भिजवाया? कैसे तुमने उसकी सब के सामने बेज़दी की? राज मुझे दोका दे रहा था, मैंने जो कुछ भी किया गुस्ते में किया! इतना गुस्ता, कि तुमने राज को जान से ही मार दिया! शर्दा! तुम्हारा कोई हक नी बनता, कि तुम मुझ पे इसना गंदा, गिनोना और जूटा इल्दाम लगाओ! राज मेरा प्यार था! अच्छा, तो फिर क्या दुम अभी यही कहोगी? प्राद्स, डॉक्टर! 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 डॉक्टर, जल्दी आइए! जल्दी, ज्या होगा? अँमरी बाभी अचा नेक्ते बेहोश हो गएए. इन्हें अंदर ले चलिए बाभी ठीक तो हो जाएगी ना हाँ देखती हूँ देखती हूँ लाइंदर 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 हमारे परिवार की किस्मत में इतनी मुसीबते क्यो है किस्मत को दोश्मत दीजे बाज यह सब कीर्थी की गल्ती की सजा है जो अभे इश्रद्धा जाची और हम सब को मिल रही हैं यह उसे कभी माफ नहीं करूंगा झाल बीजे आपको नहीं बता है डादा भी तो किस मुस है और कैसे बता ताम वा जी यह बात इसदिए यह प्रेस्टेट देखा ना उसी वक्त मैं समझ गई थी तेकि राज को तुम ही ने मारा है और इसका जूटा इल्जाम तुमने मेरे पती पर लगा दिया और अब उसे सजा दलवाने के पीछे पड़ गई हो यह दुख्यारी पत्मी बनने का तुम्या के सामने सिर्फ एक नाटा कर रही हो ला तुम क्योंकि तुम्हारी अनल इतनी सी भी शरम ने इतना भी पच्टावा नहीं है कि तुमने कितना बड़ा पाप किया है कितना बड़ा जुर्म किया है इतना फ़ड़ा जुम जिसकी तुम्हें कभी माफी भी नहीं मिल सकती माफी तुमसे किस ने कहा कि मुझे माफी की जरुवत है राच को उसके पाफ की सजा मिली और मुझे उसकी खुशी और तुम्हें पता है सबसे अच्छी बात क्या है कोई भी कुछ साबित नहीं कर सकता तो अगर तुम्हें लगता है कि तुम ये ब्रेस्लेट लेकर कोट तक जाओगी तो ऐसा सोच ना भी मैं क्योंकि दुनिया तुम पे हसेगी चानती हो रागे में किसी भी गुनाह का न तेर सवेर इंसाफ सरूर होता है और इस प्रेस्लेट को देखकर मैं ये समझ गही थी कि मेरी बात पर कोई अकीन नहीं करेगा इसे लिए मैंने असली सबूट हो गुन देगी चानती ही वह असली सबूट क्या है ये वही गल है ना राकिनी जिससे तुमने अपने पती का खून कर दिया बहुत बेवगूफ हो तुम तुम मेरी ही गन मुझे ही दिखा रही है और तुम्हे लगता है मैं तुम्हे से लेकर जाने दूँगी छोड़ो ना किनी छोड़ो मैं अभै को बेगुना साबित करने के लिए को तुम है कर साथियो अभै को फासी फिल कर रहेगी और मैं भी देश जोड़ कर चली जाओंगी तुम सबको उतना ही दर्भ मिलेगा जितना तुमने मुझे दिया है तुम मेरा प्लान खराब नहीं कर सकती अभै किसमत का फैसला तुमें कर चुकी होगी अभै की किसमत का फैसला तुमें कर चुकी ट्रागिनी सिंगानिया कभी नहीं हारती आरोपी अभैत रिपाठी को मिस्टर राज सिंगानिया के खूल के इंजाम में आईपी सी की धारा 302 के तहट पासे की सजास उनाई जाती है किसमत से टकराती उलजी लकीरों को सुलज हाती शद्धा की कहानी देखने के लिए अभी अपने टीवी पर लगाईए शिमारू उमंग